हेलो फ्रेंड तो सबसे पहले मैं अपना इंट्रोडक्शन दे देती हूँ। तो मैं हूँ शेफाली मेकअप आर्टिस्ट। मेरा जो स्टूडियो है वो है नोएडा में। तो आपको भी अच्छे अच्छे मेकअप कराने हैं तो आप आ सकते हैं या आप अपने वेन्यू पे मुझे बुला सकते हैं। तो आज मैं आई हूँ तिलपता चौक, ग्रेटर नोएडा, हमारे जो दूल्हे राजा हैं उनका मेकअप करने के लिए। आज है इनकी लगन सगाई। तो आज ये फ़र्स्ट टाइम मुझसे मेकअप करवा रहे हैं। इनका कहना है अगर इनको मेकअप पसंद आया तो ये अपनी शादी वाले दिन भी मेकअप करवाएंगे। आज मैं सिर्फ़ और सिर्फ Dulhe ka makeup करने आई हूँ और कल जब उनकी शादी है तो कल मैं इनकी बहनों का भी मेकअप करूँगी और इनका भी मेकअप करूँगी अगर इनको पसंद आया तो। तो आप भी ज़रूर बताइएगा कि हमने Dulhe ka makeup कैसा करा है। आप देख सकते हो दूल्हे का जो डार्कनेस है वो काफ़ी ज़्यादा है आइज़ के नीचे। तो हम बहुत ज़्यादा वर्क तो नहीं करेंगे क्योंकि मेरा मानना यह है कि मेकअप मेकअप होना चाहिए, पुताई नहीं होनी चाहिए, राइट? मतलब जो हमारे फीचर्स होने चाहिए उसी के अकॉर्डिंग हमें मेकअप करना चाहिए। ये नहीं कि काले को गोरा बना दिया या गोरे को और गोरा बना दिया। तो आप देख सकते हो जो दूल्हे का टेक्सचर है हम उसी पे वर्क करेंगे और जो थोड़ा बहुत डार्कनेस है हम उसी को थोड़ा बहुत हाइड करेंगे, बहुत ज़्यादा हाइड नहीं करेंगे क्योंकि मुझे नेचुरलिटी दिखानी बहुत पसंद है। तो थोड़ा बहुत हम हम हाइड करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं करेंगे। तो सबसे पहले मैंने फेस को क्लीन कर लिया था, रोज़ वाटर से फिर थोड़ा फ्रेश कर दिया था। उसके बाद मैंने लगाया है मॉइस्चराइज़र और ये जो मैं लगा रही हूँ ये है सीरम। Then उसके बाद हम लगाएंगे कंसीलर। तो कंसीलर कैसे लगाते हैं वो मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो जो डार्कनेस है उसको हाइड करने के लिए हम डार्क कंसीलर ही यूज़ करेंगे, कुछ इस तरह का। तो आप देख सकते हो जो डार्कनेस है उसके ऊपर मैंने इस तरीके से लगा के इसको अच्छे से ब्लेंड कर दिया है। उसके बाद मैं लगाऊंगी क्रीम हाइलाइटर। जो हाइलाइटर मैं यूज़ कर रही हूँ वो है स्विस ब्यूटी का। आप देख सकते हो जहाँ जहाँ पे मैं लगाऊंगी वो एरिया कितना शाइन करेगा। तो ये जो लिक्विड हाइलाइटर होता है ना, ये आपको पहले लगाना होता है फाउंडेशन से भी पहले, ताकि आप फाउंडेशन लगाओ तो उसके बाद भी आपकी जो स्किन है वो ग्लो करे और शाइन करे। तो आप देख सकते हो मैंने सिर्फ और सिर्फ अभी कंसीलर ही लगाया है और जो हमारे भैया की या दूल्हे राजा की जो स्किन है वो कितनी ज़्यादा ग्लो कर रही है और क्लीन लग रही है। और जो आइज़ के नीचे डार्कनेस थी वो भी काफ़ी हद तक कम हो चुकी है, है ना। तो इसी पे हल्का सा मैं फाउंडेशन भी अप्लाई कर देती हूँ। बहुत हल्की क्वांटिटी में फाउंडेशन लिया है। जो फाउंडेशन मैं यूज़ कर रही हूँ वो है मैक का। तो जो नंबर है वो मैं आपको बता दूँगी बाद में। तो इस तरीके से मैंने फाउंडेशन लेके उसको भी अच्छे से हल्का सा ब्लेंड कर लिया है। फिर मैं सोच रही हूँ हल्का सा ब्लशर भी मैं लगा देती हूँ ताकि हमारे जो दूल्हे राजा हैं वो हल्का सा ब्लश करने लग जाए, है ना। तो बिल्कुल हल्की क्वांटिटी में मैंने ब्लश लगाया है, ये देख सकते हो आप। बिल्कुल भी नहीं दिखना चाहिए ब्लश, क्योंकि देखो लड़की तो है नहीं कि हम भर भर के ब्लश लगा दें। ऑब्वियस सी बात है, लड़का है और दूल्हा है, दूल्हे पे सबकी नज़र होगी और हमारे मेकअप पे भी सबकी नज़र होगी, तो ऑब्वियस सी बात है मेकअप अच्छा ही होना चाहिए। फिर मैंने लगा दिया हल्का सा हाइलाइटर।
तो जो लोकेशन है वो मैं आपको दिखा नहीं पाई। ये है दूल्हे का घर। घर इन्होंने बहुत ही अच्छा बनाया था और अब मैं थोड़ा वेट कर रही हूँ।
हेलो फ्रेंड्स तो आ, हम आए हैं ग्रूम मेकअप के लिए। तो एक बार तो टचअप मैंने कर दिया है तो उनका कहना है कि मैं थोड़ा ड्रेसअप कर लूँ उसके बाद दोबारा टचअप करेंगे तो मैं वेट कर रही हूँ।
जो दूल्हे राजा का मेकअप कंप्लीट हो चुका था तो मैंने बोला ठीक है आप ड्रेसअप कर लो, उसके बाद लास्ट टचअप और दे देते हैं। तो ये है हमारे भैया का या दूल्हे राजा का फाइनल लुक। तो आप देख सकते हैं मेकअप कितना स्किन के अकॉर्डिंग करा हुआ है। Thank you guys.